इंपिरियल ड्रेम वर्ल्ट कंपनी के जरिये शेर बाजा में निवेशकों को 50 प्रतिशत का लाप देने का लालज दे कर लाखों रुपे की धोकर धड़ी करने का मामला सामने आ रहा है आरोपी के खिलाब बजाज नगर थाने में मामला दर्च किया गया है जानकारी के मताबिक सुवेदा लियाउट की सुदर्शन कॉलोनी निवासी किशोर संतोश्रा सोंकुवर बिजली समंदिक कारियों का ठेका लेता है उसकी पहचान दोस्त दिवस्ती चोहान के जरिये 36 कड़ के राइगर जिला अंतरकत भगवान पूर निवासी ब्रजेंदर मुहन अम्रेश की रूप में हुई थी वहीं उसे पता चला की ब्रजेंदर बिजली से चुड़े कामों के बड़े ठेके भी लेता है यह भी पता चला है कि ब्रजेंदर को एक बड़ा ठेका मिल गया है और उसे निवेशकों की जरूरत है दिवस्ती की मदद से किशोर और ब्रजेश आठ रोट चौक सिथ होटल अशोक में मिले इसी दोरान ब्रजेंदर ने बताया कि उन्हें वर्सा से वानी तक बिजली लाइन बिचाने का ठेका मिला है इसके लिए उन्हें निवेशकों की जरूरत है निवेशकों को 50% लाप देने की बात कहते ही जहासे में आए किशोर ने एग्रेमेंट बनवाया और ब्रजेंदर के ठेके में 15 लाख रुपे का निवेश किया लेकिन उसके बाद ब्रजेश ने ना कभी किशोर को काम की साइट दिखाई और ना ही इसका लाप दिया रकम वापस मांगने पर टाल मचोल करने लगा इस बीच उसने 90,000 रुपे किशोर को वापस किये लेकिन 14,10,000 रुपे अभी भी ब्रजेंदर पर बागी है यह बात 14 अक्टूबर 2018 से 28 जैनवरी 2019 की है मामले की शिकायत मिलने से क्राइम ब्रांच की आर्थिक विंग ने इसकी जाच परताल की इसमें धोकधड़ी की पुष्टी होने पर गुरुवार को आरोपी व्रजेंदर के खिलाफ प्रकरन दर्ज कर लिया गया है मामले की अधिक जानकारे दिये अदालत में पीडिक की और से मामला पेश करने वाले वकीन ने क्यामरा पर सुन राजकमा मोहड के साथ अकसा अंसारी BCN News नाकपूर